नम्मर एक एक्सेसाइज इस्टेंडिंग डंबल करल दोस्तो यह बाइसेप्स के लिए काफी एक्सेसाइज है इसमें आप अपनी फॉर्म का ध्यान रखें बोडी को ज्यादा स्विंग ना करें डंबल उपर लाएं तो बाइसेप्स को अच्छी तरह से स्क्वीज करें फिर तीन सेट लगाएं और अरशेट में 10-12 रखें नम्मर दो एक्सेसाइज इजी बार प्रीचर करल दोस्तो इस एक्सेसाइज को करने से बाइसेप्स का शॉर्ट एड काफी अच्छे से ट्रेन होता है इसमें आपकी बोडी लॉक हो जाती है सिर्फ आपके बाइसेप्स पर ह वर्क होता है इसे आप लाइट वेट के साथ ही पफॉर्म करें क्योंकि यह आईसुलेशन एक्सेसाइज है आप इसके चार सेट लगाएं और अरशेट में 12-15 रखें नम्मर तीन एक्सेसाइज डंबल एमर करल दोस्तो इस एक्सेसाइज को आप खड़े ओकर या बैठकर क कर सकते हैं यह बाइसेपस के आउटर एड के लिए बहुत अच्छी एक्सेसाइज है इससे आउटर वाइसेपस चोड़े बनते हैं आप इसके चार सेट लगाएं और अरशेट में 10-12 रखें नम्मर चार एक्सेसाइज बारविल स्पैडर करल दोस्तो इस एक्सेसाइज को निकलाइन बेंच पर कुछ इस तरह से करना होता है यह बाइसेपस के शौट एड और ब्राक्यालिस मसल के लिए काफी अच्छी एक्सेसाइज है आप इसके तीन सेट लगाएं और अरशेट में 10-12 रखें एक्सेसाइज नम्मर पांच स्टेंडिंग केवल करल दोस्तो इस एक्सेसाइज को केवल मशीन पर कुछ इस तरह से परफॉर्म करना होता है इससे बाइसेपस का शौट एड और लॉंग एड दौनों हैड काफी अच्छे से ट्रेन होते हैं आप इसके तीन सेट लगाएं और अरशेट में 10-12 रेप्स रखें नम्मर चै एक्सेसाइज सेट लगाएं और अरशेट में 10-12 रेप्स रखें दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें कोमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें